हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका हमारे आज की इस रेसिपी वीडियो पे। और आज हम आपको बनाकर दिखाएंगे मसालेदार थोड़ी सी ग्रेवी वाली बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट मशरूम की सब्ज़ी। मशरूम की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं पूरे 500 ग्राम मशरूम, देख सकते हैं। और इसे हम सबसे पहले अच्छी तरह से धो लेंगे। मशरूम को धोने के लिए इसे हम पानी में डालेंगे और हाथों से हल्के हल्के रब करते हुए इसे हम अच्छी तरह से साफ़ कर सकते हैं। देख पा रहे हैं इस तरह से मशरूम जो है हमारी बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो जाती है। आप इसे किसी नल के नीचे रख कर भी अच्छे से धो सकते हैं। मशरूम को साफ़ करने के बाद इसके निचले हिस्से को थोड़ा सा काट कर हटा लेना है, क्योंकि ये थोड़ी सी हार्ड टाइप से होती है और ये आपको खाने में अच्छी नहीं लगेगी। तो निचले हिस्से को काट करके हटा लेना है और फिर हम मशरूम को इस तरह से दो टुकड़ों में कर लेंगे, या आप इसे चार टुकड़ों में भी काट सकते हैं। अब हम एक कढ़ाई पर लगभग एक बड़े चम्मच सरसों तेल को गरम करेंगे और तेल के गरम होने पर इसमें हम कटे हुए मशरूम को डालेंगे। मशरूम को हमें हाई फ्लेम पर बस दो मिनट तक फ्राई करना है। इससे ज़्यादा अगर आप मशरूम को फ्राई करने लगेंगे तो ये पिघलना शुरू हो जाएगा, इसलिए चम्मच से चलाते हुए इसे हम हाई फ्लेम पर मशरूम को बस दो मिनट तक ही फ्राई करेंगे। दो मिनट फ्राई करने के बाद मशरूम को हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे और गैस के फ्लेम को बंद करते हुए इस मशरूम की सब्ज़ी को बनाने के लिए इसके मसालों को तैयार कर लेंगे। मसाला पेस्ट को तैयार करने के लिए अब हम एक ग्राइंडर के जार पर दो छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, एक छोटी चम्मच साबुत धनिया, तीन हरे और तीन सूखे लाल मिर्च लेंगे, एक इंच कटे हुए अदरक, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च और दो गांठ छिली हुई लहसुन। मसालों के साथ में थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर मसालों को अच्छी तरह से पीस लेंगे। तो देख सकते हैं सब्जी बनाने के लिए मसाला पेस्ट तैयार हो चुका है। मसाला पेस्ट को तैयार करने के बाद अब हम एक कुकर पर लगभग तीन बड़े चम्मच सरसों तेल को डालेंगे और इसे गरम कर लेंगे। तेल के गरम होने पर इसमें एक चुटकी हींग डालेंगे, दो तेज पत्ते और चार पीस मीडियम आकार के पतले कटे हुए प्याज। प्याज को हम मीडियम आंच पर चम्मच से चलाते हुए इसे पाँच से सात मिनट तक फ्राई कर लेंगे। कुछ देर के बाद जब हमारे प्याज कुछ इस तरह से फ्राई हो चुके हों, देख सकते हैं प्याज में अभी कलर नहीं आया है और इसी तरह से हमें प्याज को फ्राई करके रखना है। अब इस फ्राई किए हुए प्याज के साथ में हम डालेंगे एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर कलर के लिए और एक छोटी चम्मच हल्दी। दोनों ही चीज़ों को प्याज के साथ में थोड़ा सा लो फ्लेम पर मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद अब इसके साथ में हम पीसे हुए मसाला पेस्ट को ऐड करेंगे और मसाला पेस्ट को हमें मीडियम आंच पर ही पकाना है और इसे चम्मच से चलाते हुए सात से आठ मिनट तक हमें फ्राई करना है। मसालों को सात आठ मिनट तक फ्राई करने के बाद अब इसके साथ में हम दो पीस बारीक कटे हुए टमाटर को डालेंगे। साथ में एक छोटी चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक और अब मसालों के साथ में मिक्स करते हुए मीडियम आंच पर ही इसे हम चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरह से पका लेंगे। कुछ देर के बाद देख सकते हैं टमाटर जो है मसालों के साथ में थोड़े-थोड़े पक कर मेल्ट हो चुके हैं। तो अब इन मसालों के साथ में हम हल्के-हल्के पानी को डालकर मसालों को फिर से हाई फ्लेम पर आठ से दस मिनट तक पकाएंगे। मसाले जब सूखने लगे पकाते वक्त तब आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हाई फ्लेम पर मसालों को पका लें। तो देख सकते हैं मसालों के साथ थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर मसालों को हमने बिल्कुल अच्छी तरह से पका लिया है और अब गैस के फ्लेम को मीडियम रखकर इसके साथ में हम फ्राई किए हुए मशरूम को ऐड करेंगे। मशरूम के साथ में डालेंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और मशरूम को मसालों के साथ में मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट मीडियम आंच पर पका लेंगे। मशरूम को हमने थोड़ा सा मसालों के साथ में पका लिया है लगभग दो से तीन मिनट तक और अब इसके साथ में हम पानी ऐड करेंगे। पानी आप अपने ज़रूरत के हिसाब से ऐड करें, इसमें आपको जितनी ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से पानी को ऐड कर लें। बस हम इसमें एक गिलास पानी को ऐड करके अभी मिक्स कर रहे हैं और मिक्स करने के बाद कुकर के ढक्कन को बंद करके इसे हाई फ्लेम पर दो सीटी तक पका लेंगे। दो सीटी लगाने के बाद कुकर का गैस जब अपने आप ख़त्म हो चुका हो तब हम कुकर को ओपन करेंगे और देख सकते हैं mashroom की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। चम्मच से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे इस सब्ज़ी को और अब इसके साथ में हम थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल करके मिला देंगे। तो फ्रेंड्स, ये वाली mashroom की रेसिपी जो है आपको काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगी, आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें। और ये वाली रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो हमारे वीडियो को लाइक करें एंड हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।